रूस के राष्ट्रपती वलादमीर पुतीन नई दिल्ली नहीं आएंगे जी हाँ खबरे निकल कर सामने आ रही है कि रूस के राष्ट्रपती वलादमीर पुतीन 9 और 10 सितंबर को नई दिल्ली में आयोजित होने वाले G20 सिखर सम्मेलन में व्यक्तिगत रूप से शामिल नहीं होंगे आपको बता दे कि क्रेमलीन के प्रवक्ता ने यह जानकारी साजह की है उन्होंने बताया कि भारत दोरे को लेकर राष्ट्रपती पुतीन की ऐसी कोई योजना फिलाल नहीं है क्रेमलीन के प्रवक्ता दिमित्री पेश्कोव ने यह भी बताया कि पुतीन की भागिदारी का प्रारूप आने वाले समय में निर्धारित किया जाएगा आपको यह भी जानकारी दे कि जोहानिसबर्ग में हाली में समाप्त हुए ब्रिक्स सिखर सम्मेलन में भी पुतीन व्यक्तिगत रूप से शामिल नहीं हुए थे उनका प्रतिनिधित्व रूसी विदेश मंत्री ने किया था राश्ट्रपती पुतीन ने COVID-19 के बाद हुए पहले प्रत्यक्ष ब्रिक्स सिखर सम्मेलन में भाग न लेने का फैसला किया क्यूंकि अंतरराश्ट्रिय अपराधिक न्यायाल है ICC ने यूक्रेनी बच्चों को रूस में निर्वासित करने की एक कथित योजना को लेकर मार्च में उनके खिलाब गिरफतारी वारेंट जारी किया था दक्षिन अफरिका ICC से जुड़ा हस्ताक्षर करता है और आशंका थी कि वह पुतीन के आने पर उनकी गिरफतारी कराने में मदद कर सकता है इधर बात अगर G20 शिखर सम्मेलन की तैयारियों की करे तो दिल्ली पुलेस G20 शिखर सम्मेलन के लिए सुरक्षा कवायब के तहट किसी भी अफवाब पहलाने वाले या भड़काव पोस्ट को रोकने के लिए सोशल मीडिया पर नजर रखेगी आप राधिक तत्तों की पहचान वा जाच करेगी और शहर में मौल, बाजारों वा धार्म की स्थलों पर ध्यान केंद्रित करेगी इस संबंद में एक अधिकारी ने जानकारी देते हुए यह बताया कि राष्टिय राजधानी में अनुचित प्रवेश को रोकने के लिए सभी सीमाओं को सील कर दिया जाएगा हाला कि सामान वाहनों और लोगों को आवाजाही की अनुमती दी जाएगी वहीं उप राज्यपाल वीके सक्सेना ने पुलिस आयुक्त समेत दिल्ली पुलिस के शिर्ष अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठक की जिसके बाद उन्होंने यह पूरी जानकारी दी उन्होंने कहा कि अगर कुछ विशेश समूह दो दिवसिय शिखर सम्मेलन के दौरान विरोध प्रदर्शन करने या उपद्रव मचाने की कोशिश करते हैं तो पुलिस उन्हें शहर में प्रवेश करने से रोग देगी राज निवास के अधिकारियों ने कहा कि बैठक के दौरान उपराज जेपाल को सूचित किया गया कि अगले महीने G20 शिखर सम्मेलन से संबंदित विशेश्ट कारियों की निगरानी और प्रबंधन के लिए 60 पुलिस उपायुक्तों को दाइत्तु सौपा गया है